जय श्री गणेश दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Maa Laxmi Jyotish Adhyatmik में। मैं हूं आचार्य Sandhya Saxena और आज आपको एक नया प्रयोग लेके आई हूं आप सभी के लिए। और ये प्रयोग वो सभी लोग कर सकते हैं जिनकी कोई भी दुर्लभ मनोकामना है, जो मनोकामना को पूरा करना चाहते हैं वो इस मनोकामना को पूर्ति करने के लिए कर सकते हैं। चाहे आपके वहाँ ग्रह कलेश हो, कोई तनाव हो, कोई मुसीबत हो, कोई परेशानी हो, कोई हारी हो, धन लाभ चाहिए है आपको, अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी कष्ट आ रहा है तो आप करेंगे इस प्रयोग को। समझ रहे हैं आप? तो अगर आपके मान लीजिए पैसे नहीं बन रहे हैं, आपके वहाँ कोई नुकसान हो गया है, आपका पति नहीं मान रहा है, पत्नी नहीं मान रहा है, साथी नहीं मान रहा है, कोई भी नहीं मान रहा है, तो आपको इस प्रयोग को कर सकते हैं। ये प्रयोग बहुत ही छोटा सा है और आप इसको अगर मंदिर में करेंगे तो बहुत अच्छी बात रहती है। आपका पैसा चाहे बॉस ने मार लिया हो, चाहे किसी और ने मार लिया हो, आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा है, आपका बॉस नहीं मान रहा है, आपकी मैडम नहीं मान रहे हैं, आपको नौकरी से बेइज्जत करके निकाल दिया हो, तो आप इसे कर सकते हैं। अब वो प्यार रूठ गया है, बीवी नहीं मान रही, पति नहीं मान रहा, पत्नी नहीं मान रही, तो आप निराश हो चुके हैं हर तरफ से, तो आप इसे कर सकते हैं। आपके घर में कोई मृत्यु तुल्य कष्ट आ गया है, कोई हॉस्पिटल में पड़ा है, कोई भयंकर रूप से बीमार है, पीड़ा में है, दुख में है, तकलीफ में है, रो रहा है, किसी को कैंसर है, किसी को किडनी की प्रॉब्लम है, किसी को कुछ भी हो, तो आप इस प्रयोग को कर सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा उपाय है। आप इसे खुद के लिए कर सकते हैं, आप किसी और के लिए भी कर सकते हैं, कैसे भी कर सकते हैं। महादेव एक ऐसी शक्ति, एक ऐसी परमपिता परमेश्वर की शक्ति है, वो परमात्मा है। अनादिकाल से हम महादेव को जानते हैं और अनादि अनंत काल से महादेव हैं। वो देवों के भी देवता हैं और ईश्वर हैं, वो परमपिता परमेश्वर हैं, ब्रह्मांड है वो। महादेव को समझ पाना बहुत ही मुश्किल है। वो हमारे पिता हैं, वो हमारे भगवान हैं। महादेव की एक बहुत ही अच्छी खासियत है कि बाबा महादेव भोलेनाथ वो कभी भी अच्छे और बुरे लोगों में कोई भी भेदभाव नहीं करते हैं। वो कहते हैं कि सभी मेरी संतान है। जिस तरह से आपके घर में दो बच्चे पैदा होते हैं, एक आपकी आज्ञा बहुत प्यार से मानता है और दूसरा आपकी अवज्ञा कर देता है, आपकी बात नहीं मानता है। लेकिन जो आपकी बात को नहीं मानता है तो उसके मतलब ये नहीं कि आप उसके दुश्मन हो गए, क्योंकि आपको दोनों ही आपके अपने बच्चे हैं तो आपको दोनों से ही प्यार होता है। इसी तरह से महादेव जो हैं परम पिता परमेश्वर, उनका भी यही लॉजिक होता है। वो कहते हैं कि असुर हो, दुष्ट हो, पापी हो, राक्षस हो या सज्जन हो, दोनों में से कोई भी जो मुझे सच्चे दिल से प्यार करेगा, पुकारेगा, मैं उसको दर्शन भी दूंगा और उसके काम भी बनाऊंगा। महादेव का सीधा लॉजिक फंडा है।
इसलिए आप जानते होंगे कि पहले के टाइम में जितने भी हमारे पुरातत्व काल में अगर हम देखते हैं तो कितने भी दुष्ट से दुष्ट राक्षस होते थे, जब भी वो कभी भगवान भोलेनाथ की तपस्या करते थे तो प्रभु प्रकट होकर उन्हें वरदान जरूर दे देते थे। तो एक बात हमेशा याद रखना, मैंने हमेशा से बोला है कि हमारी पूजा पाठ, दान, धर्म, विश्वास, भरोसा, पुण्य हमारे पूर्व जन्म के किए हुए पापों को भी काट देते हैं। और मैंने हमेशा से आपको इन चीज़ों पे ध्यान जोर दिया है कि खूब दान करो, पैसे का नहीं सामान का, खूब पुण्य करो जितना पुण्य ले सकते हो, आशीर्वाद प्राप्त करो जितना आशीर्वाद ले सकते हो, ईश्वर को प्यार करो, ईश्वर से मोहब्बत करो। जिस तरह से आप अपने प्रेमी प्रेमिका देवी को प्यार करते हैं, आप अपने बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड को प्यार करते हैं, पति पत्नी बच्चों को प्यार करते हैं, और आप मोह माया में घिर जाते हैं। मेरे लॉजिकल के हिसाब से आप उन सबको छोड़ के अगर आप उससे भी ऊंचा उच्च कोटि का प्यार परमपिता परमेश्वर से करें, चाहे आप कृष्ण से करें, चाहे आप राधा जी से करें, चाहे आप गोविंद से करें, चाहे आप कान्हा से करो, चाहे हनुमान जी से करो, किसी से भी करो, मगर अगर आप अपने आप को ईश्वर के प्यार में बांध देते हैं, जब आप ईश्वर से प्यार करते हैं तो आपकी मन्नत जरूर पूरी होती है। ये मेरा अपना प्रैक्टिकल नॉलेज है, प्रैक्टिकल काम है कि जब भी मैंने माँ कालिका को बहुत ही प्यार से बोला कि हे देवी, तुम कितनी खूबसूरत हो, कितनी प्यारी हो, तुम्हारा काला रंग कितना सुंदर लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि पूरे ब्रह्मांड में जितने भी देवी देवताएं हैं उसमें सबसे सौम्य, सबसे सुंदर सिर्फ आप हैं माँ कालिका। जब भी मैं आपको देखती हूँ तो मेरे रोम रोम खिल जाता है, मेरे सारे की सारी परेशानियाँ, दुख, तकलीफ, कलेश, रोग, बाधा, तंत्र बाधा सब खत्म हो जाती है माँ कालिका। जब भी मैं आपका काली स्त्रोत पढ़ती हूँ, जब भी मैं आपको दिल से याद करती हूँ, आपकी काली चालीसा पढ़ती हूँ, आपकी काली मंत्रों को पढ़ती हूँ, तो आपका असीम प्यार मुझ पे छलक पड़ता है। आप मुझे अपनी गोद में लेके प्यार करती हैं, मेरा लाड़ उठाती हैं, मेरी छोटी छोटी बड़ी बड़ी सभी मनोकामनाओं को पूरा करती हैं। आप मुझे अपने बच्चे की तरह प्यार करती हैं और वो जो मेरे बच्चे हैं, जो मेरे परिवार के हैं, जो मुझे मानते हैं, उन सबको आप प्यार करती हैं, उन सबके नाज उठाती हैं। जो भी दिल से आपको प्यार करता है, याद करता है, आप पायल छमकाती हुई आ जाती हैं और उसको बोलती हैं कि घबराओ नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ, डरना नहीं। और उसके ऊपर प्यार, असीम प्यार और प्यार आप टपकाती ही जाती हो माँ। हे माँ कालिका, हम पे कृपा करने के लिए शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया माँ। वो सभी लोग जो मुझ पे, मेरे भक्तों पे, आपके भक्तों पे, मेरे भक्त इसलिए क्योंकि कुछ लोग मुझे गुरु माँ बोलते हैं और आपके भक्त इसलिए क्योंकि आप परम पिता परमेश्वर हो। भगवान शिव भी आप ही हैं, माँ दुर्गा भी आप ही हैं, राधा भी आप हो, गोविंद भी आप हो, श्याम भी आप हो, विष्णु भी आप हो, गणपति भी आप हो, सभी पवित्र देवी देवताओं में आप ही हो, आप हो। चाहे वो मेरे भगवान श्री कृष्ण जी हो, चाहे वो मेरी राधा जी हो, चाहे आप कृष्ण जी के रूप में आओ, चाहे आप गणेश जी के रूप में आओ, चाहे आप लक्ष्मी माँ के रूप में आओ, चाहे भगवान विष्णु जी के रूप में आओ, चाहे महादेव के रूप में आओ, माता रानी आप सब कुछ हो। आप नौ दुर्गा हो, आप सृष्टि हो, आप तैंतीस कोटि देवी देवता हैं, आप नवग्रह हैं, आप नव दुर्गा हैं, आप सप्तऋषि हैं। हे माता रानी, आप बहुत प्यारी हो, बहुत अच्छी हो। इतना प्यार, इतना दुलार हम लोगों को देने के लिए बहुत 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 दिल से शुक्रिया माँ। मैं आपको बहुत प्यार करती हूँ माँ। मुझ पे कृपा करना, मेरे लोगों पे कृपा करना, मेरे परिवार पे कृपा करना, मेरे बच्चों पे प्यार करना माँ। कृपा कर दो, कृपा करो, कृपा करो। हे माता महारानी, हम सब तेरे ही तो हैं। अगर तुमने हमें कष्ट में छोड़ दिया माँ, तो हमें कौन देखेगा माँ। इसलिए हम पे कृपा करो। दुख और तकलीफ़ों से वार दो माँ। दुख भी तुम ही देने वाली हो, तकलीफ़ भी तुम ही देने वाली हो, प्यार भी तुम ही देने वाली हो, दुलार भी तुम ही देने वाली हो। इसलिए हे मैं कालिका, हम पे कृपा करो माँ, कृपा करो। हे माँ कृपा करो। आप इसी तरह से जब, जैसे मैंने इतनी देर से प्रेयर की, जब आपने इसे सुना, जब आपने इसे समझा, जब आपने इसे जाना, अगर आप इसी तरह से माता रानी की प्रेयर करते हैं, प्रार्थना करते हैं, आप माँ को मानते हैं, सुनते हैं, प्यार करते हैं, फिर चाहे वो आपको गौरी हो, नारायण हो, कृष्ण हो, पर कोई भी देवी देवता हो, जिसकी भी आप उपासना करते हैं, तो सौ फीसदी वो ईश्वर आपसे प्यार करने लगता है। आप ईश्वर से प्यार कीजिए। जब आप ईश्वर से प्यार करेंगे, जब आप अपना सर्वस्व ईश्वर को दे देंगे और ईश्वर के साथ किसी भी तरह का कोई भी चौसर नहीं खेलनी है, शतरंज नहीं खेलना है, कपट नहीं करना है कि तूने मेरा काम किया तो ही मैं तुझे प्यार करूंगी, तुझे याद करूंगी, ये गलत है। <clears throat> ईश्वर आपका काम करे ना करे वो उसकी मर्जी, पर ईश्वर से प्यार करना आपको करना चाहिए, ठीक है। इसलिए मैंने आपको इतना खूबसूरत तरीके से समझाया, जो मेरी अंतरात्मा मुझे कहती है। मैं हमेशा वैसे ही बात करती हूँ, कहती हूँ किसी भी टोने टोटके, तांत्रिक पूजा पाठ, देवी की जरूरत है ही नहीं, बिल्कुल नहीं है यार, बिल्कुल नहीं है। इवन भगवान गणेश की कसम मेरी भी जरूरत नहीं है आपको। अगर आप दिल से भगवान को पुकारते हो, भगवान से आप प्यार करते हो, भगवान को बोलते हो कि मेरा काम कर दो, मैं आपकी सारी बातें सुनूंगी, <clears throat> तो वो भगवान को आप प्यार करोगे तो भगवान को आपकी सुननी ही पड़ेगी, ठीक है। उनको बोलने की जरूरत नहीं है कि मेरा ये काम कर दो, वो कर दो, मेरा पति मान जाए, मेरी पत्नी मान जाए, मेरा बॉयफ्रेंड मान जाए, मेरा गर्ल घर वाले मान जाए, कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं है। क्योंकि जब आप उनसे बात करते हो, उनको प्यार करते हो, उनको याद करते हो, जब आपकी आंखों में आंसू होते हैं और आप उनको इस तरह से प्यार करते हैं जैसे मैंने आपको समझाया है, तो सौ फीसदी वो आपकी बात को मानेंगे, सुनेंगे। आज नहीं तो कल। सपने में आके दर्शन देना शुरू करेंगे छोटी कन्या के रूप में, छोटे बच्चों के रूप में। कभी साक्षात आ जाएंगे, कभी मुस्कुराएंगे और आपसे कहेंगे कि ठीक है आ जाओ, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। तो इसी तरह से मैं आपको कह रही हूँ कि ईश्वर पर विश्वास रखो, आस्था रखो, उम्मीद रखो और हमेशा बोलो। आज मैं आपको इसी तरह से एक उपाय देने आई हूँ, लेकिन उससे पहले Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक चैनल को और ग्रैंड Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक चैनल को Subscribe कीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। मुझे और कुछ नहीं चाहिए। मैं कभी नहीं कहती मुझे कॉल करो, मुझे मैसेज करो, मुझसे बात करो, नहीं चाहिए मुझे कॉल मैसेज आपके। आप मेरे वीडियो को देखिए, फॉलो करो, ईश्वर पे आस्था रखो, आपके काम वैसे भी हो जाने हैं। एक और बात बोलूँगी कि जो योनि पूजा की अभी वीडियो डाली है, देखो उसमें एक मंत्र बोला है, तीन बार स्त्रोत बोलना है, फिर मंत्र बोलना है। <clears throat> तीन चार ही दिन हुए हैं उस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, लेकिन उसके अभी से रिजल्ट आने शुरू हो गए हैं। बहुत सी लड़कियों ने और लड़कों ने मुझे मैसेज करके बताया कि दीदी हमने करना स्टार्ट किया, हमको सलाह हुआ। तो यार तुम भी कर लो, तुम भी कर लो, कर लो, कर लो, कर लो, कर लो, कर लो, और भगवान से वैसे ही बात करो जैसे मैंने अभी की, जैसे मैं भगवान से प्यार करती हूँ वैसे ही भगवान से प्यार कीजिए। भगवान को समझाओ, कौन तुझे चाहेगा ऐसे जैसे मैं तुझ पे मरती हूँ। आप ईश्वर के लिए गाना गाओ। जब आप ईश्वर के लिए गाना गाते हैं, आप ईश्वर से प्यार करते हैं, तो ईश्वर आपसे प्यार जरूर करेगा। समझ रहे हैं आप? एक गाना आया था आशिकी टू का, उस गाने को मैं जब भी याद करती थी, सुनती थी, तो उस समय मुझे सीधे सीधे मेरे गणेश ही याद आते थे और साईं बाबा पक्का याद आते थे आशिकी टू का। उस गाने को मैंने कभी भी इस तरीके से नहीं गाया कि वो हीरो हीरोइन गा रहे हैं, मैं उसको हमेशा अपने भगवान गणेश के रूप में याद करती थी। साईं बाबा को तो बहुत ही याद किया है। क्योंकि तुम ही हो, बस तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो, चैन भी मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो, अब तुम ही हो, बस तुम ही हो जिंदगी, बस तुम ही हो, चैन भी मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी बस तुम ही हो, मेरी आशिकी बस तुम ही हो।
तो इस तरह से मैं भगवान को याद करती थी। उसके बाद ही तो ये सारी सिद्धियाँ आई हैं। <laughs> ये जितना मेरा ज्ञान देखते हैं ना, ये तभी उसके बाद ही आया है जब मैंने भगवान से प्यार करना शुरू किया। तो आज मैं आपको एक छोटा सा उपाय बता रही हूँ। आपको मैंने इतना टाइम इसलिए लिया क्योंकि मैं आपको समझा रही थी कि विश्वास रखो, प्यार करो, ईश्वर के लिए गाना गाओगे, उससे प्यार करोगे तो वो आपकी बात ज़रूर समझेगा। अगर आपको ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा दिक्कत बढ़ गई है तो आपको सिर्फ नहा धोकर सुबह उठ के भगवान शिव के मंदिर में जाना है और कोशिश कीजिएगा सुबह शाम दोनों टाइम जाएं। किसी कारण से अगर आप शिव जी के मंदिर तक नहीं पहुंच सकते हैं तो आप अपने घर में एक पारद का शिवलिंग रखेंगे और अगर आप उसको अपने मंदिर में रखेंगे या फिर आप अपने घर के किसी बेल के पेड़ के नीचे रखेंगे और आपको जो भी कष्ट है, जो भी दिक्कत है, जो भी तकलीफ है, उसमें महादेव को पहले प्रशंसा करेंगे। ठीक वैसे ही जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको प्रशंसा करके दिखाई है, उनके आगे आंसू गिरा के रोओगे भी और उनके लिए कोई अच्छा सा प्यारा सा गाना डेडिकेट करोगे। जैसे मैंने कहा उसकी दो ही लाइन गाओ, चाहे पर गाओ, उनकी प्रशंसा करो, उनके लिए गाना गाओ और फिर आपको कहना है कि प्रभु अगर कोई गलती हुई है इस जन्म में या किसी भी जन्म में तो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। मैं बस इतना चाहता हूँ या चाहती हूँ कि मेरे ये काम हो जाता तो आपकी बड़ी कृपा होती। और आपको क्या पढ़ना है, मृत संजीवनी कवच का पाठ करना है। मृत संजीवनी कवच का पाठ कैसे करते हैं? अगर आप शिवलिंग में कर रहे हैं तो घर के अंदर बाहर मंदिर में कर सकते हैं, घर पे कर सकते हैं। ईश्वर को दिल से याद करना, उसकी प्रशंसा करना, लेकिन उससे पहले मेरा नाम अमुक है, मेरे पिता या मेरे पति का नाम अमुक है, अमुक कार्य हेतु मैं आपकी याद कर रहा हूँ, कर रही हूँ। उसके बाद आप ईश्वर को याद करेंगे, दिल से याद करेंगे और उसके बाद भगवान को बोलेंगे, हे प्रभु मेरा काम कर दीजिए। कर दोगे तो भी ठीक है, नहीं करोगे तो भी कोई बात नहीं, मैं तो आपसे प्रार्थना ही कर रहा हूँ ना। और उसके बाद आंख में आंसू लाते हुए, थोड़ा सा इमोशनल होते हुए, भगवान को थोड़ा सा इमोशनल ब्लैकमेल करना है और फिर आपको उनकी बहुत अच्छी सी प्रशंसा करनी है। ठीक वैसे ही जैसे मैंने माँ कालिका की की थी। उनको सच में रियलाइज़ कराओ कि हमें उनकी कितनी ज़रूरत है। अगर वो हमारी ज़िंदगी में नहीं होंगे तो हमारी ज़िंदगी कितनी बर्बाद है। तो आपको ईश्वर से प्यार करना है। धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी प्रभु को प्यार करने की, उनको याद करने की। उनके लिए कोई भी अच्छा सा गाना सोच सकते हो, जैसे मैंने आपको दो गाने बताए। कुछ भी गाओ, जैसा भी गाओ, दो लाइन गाओ, पर याद करके गाओ। तभी तो कहते हैं कि कीर्तन भजन करना चाहिए, क्योंकि जब आप कीर्तन और भजन करते हैं भगवान के लिए तो भगवान आपसे प्यार करने लगते हैं। तो भगवान के लिए कोई भी दो शब्द गाइए, कोई भी कीर्तन, कोई भी भजन, कोई भी जो मीठा गाना याद आता है उसको गाइए। उसको गाने के बाद आपको मृत संजीवनी स्तोत्र का पाठ करना है। एक बार सुबह करेंगे और इसी पूजा को प्रैक्टिसाइज करते हुए शाम को भी करना है। दिया दोनों टाइम जलाना है और उसके बाद रात में जब आप सोने जाएंगे तो अपने शरीर को एकदम ढीला छोड़ के आपको ब्रह्मांड में जाकर भगवान से प्रार्थना करनी है और महसूस करना है कि रोशनी आपके शरीर में आ रही है, आप मृत संजीवनी स्त्रोत पढ़ रहे हैं, मानसिक रूप से मन ही मन में ऐसा सोचना है और भगवान श्री शिव जी महाराज की, बाबा की कृपा आप पे बरस रही है और वो आप पे काम को पूरा कर रहे हैं। इस तरीके से आप जब इमेजिनेशन करते हैं, जिस तरीके से जब आप पूजा पाठ करते हैं, इस तरीके से जब आप प्रार्थना करते हैं तो आपका काम बहुत जल्दी और बहुत अच्छे तरीके से होता है, ऐसा मेरा विश्वास है। और देखो, मैंने ऐसा तो किया है, मैं तो हमेशा से ही पॉजिटिव रहती हूँ और बहुत ही बोलती हूँ हमेशा से कि विश्वास रखो, काम पक्का होगा, ठीक है। तो प्यार करो भगवान से, मृत संजीवनी स्त्रोत पढ़ो, भगवान के लिए गाने गाओ, भगवान से मोहब्बत करो, वो तुमसे मोहब्बत जरूर करेंगे, ऐसा मेरी आस्था है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको मुझसे कोई भी सामान चाहिए हो तो नब्बे सत्ताईस आठ सौ बाईस आठ सौ चालीस पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। जब आप तक आपकी क्रिटिकल कंडीशन ना हो तो प्लीज़ मुझे कॉल मैसेज मत कीजिएगा, मैंने हमेशा से प्रार्थना की है। और अगर आप मुझसे कुछ सीखना चाहते हैं, यदि आप मेरे पास मिलना चाहते हैं, गाइडेड मेडिटेशन करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको कोर्स करके नब्बे सत्ताईस आठ सौ बाईस आठ सौ चालीस पे मैसेज करना पड़ेगा। Thank you so much.